संत समाज के लोगों के लिए बीते सोमवार के दिन प्रयागराज से बुरी खबर सामने आई है। शाम छह बजे के लगभग यह सूचना सामने आई कि अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई। प्रयागराज स्थित मठ में उनका शव कमरे में फंदे से लटकता हुआ मिला था। शुरुआती जांच में पुलिस इसे आत्महत्या मान रही थी, लेकिन घटना स्थल में बरामद सुसाइड नोट में उनके शिष्य आनंद गिरी का जिक्र है। जानकारी के मुताबिक इस सुसाइड नोट में बताया गया है कि आनंद गिरी की प्रताड़ना से महंत नरेंद्र गिरी परेशान चल रहे थे। वहीं दूसरी तरफ किसी जमीन की बिक्री और खरीद को लेकर भी दोनों के बीच कुछ विवाद चल रहा था। इस दुखद घटना के सामने आने के बाद सीएम योगी बोले, महंत नरेंद्र गिरी की मौत से परेशान हूं, समाज के लिए अपूर्णीय क्षति जैसा है ये। जी हाँ, महंत नरेंद्र गिरी की संदिग्ध मौत के मामले में पुलिस ने आनंद गिरी को गिरफ्तार किया है। नरेंद्र गिरी शव नरेंद्र गिरी का शव अल्लापुर स्थित बाघंबरी मठ स्थित उनके आवास में पंखे पर लटका मिला। आगे Yogi Adityanath कहते हैं कि महंत जी का सहयोग मिलता रहता था बराबर। योगी आगे कहते हैं कि प्रयागराज कुंभ की भव्यता, सुरक्षा, तेरह अखाड़ों के बीच संवाद और समन्वय, आचार्य धर्माचार्यों के बीच बेहतर संवाद और सम्मान, इन सबको लेकर उन्होंने सुंदर प्रयास किया था। इसी का परिणाम था कि प्रयागराज कुंभ पहली बार वैश्विक मंच पर अद्भुत घटना के रूप में जाना जाता है। साधु समाज की समस्या हो या धर्माचार्यों की समस्या, अखाड़ा परिषद के अंदर या मंदिर की समस्या, हर निर्णय में उनका सानिध्य और सहयोग मिलता रहता था।